स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक वेरी इंपॉर्टेंट अपडेट जो हर cma foundation inter और फाइनल जून 2024 स्टूडेंट्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट अपडेट है। यस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टडी मटेरियल को लेके। एस लाइक आपको पता होगा 10 फेब लास्ट डेट था cma inter final foundation में रजिस्ट्रेशन का। As per according to icmai, icmai ने एक अनाउंसमेंट रिलीज की थी, नोटिफिकेशन, जहाँ पे 10 फेब लास्ट डेट रखा गया था आपका रजिस्ट्रेशन करने का। अब बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो टेंथ फेब को ही रजिस्ट्रेशन किया है, फिर कोई नाइन्थ फेब को रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन किए और कुछ स्टूडेंट्स ने नहीं भी किया होगा। बट जो स्टूडेंट्स ने किया उनके माइंड में क्यूरी आती, सर मैं बुक तो कर दिया, लाइक रजिस्ट्रेशन तो कर दिया, बट मेरे बुक्स जो होंगे, स्टडी मटेरियल, टेक्स्ट बुक, वो मुझे कैसे रिसीव होगा या फिर कैसे मैं, अ, मिलेगा मुझे, तो किस तरीके से स्टडी मटेरियल को टैग, ट्रैक करना है, ये भी एक इम्पॉर्टेंट बात होती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बताना चाहूँगा, रजिस्ट्रेशन करने के दो मेथड होते हैं। एक होता है कि, अ, as like oral and postal. अगर जितने भी cma inter final foundation का स्टूडेंट अपना रजिस्ट्रेशन तो ऑनलाइन किए होंगे, बट ऑनलाइन करने पे भी एक मेथड आता है कि अगर आपने पोस्टल वे में अगर रजिस्ट्रेशन किया है एज लाइक पोस्टल, तो आप अपना स्टडी मटेरियल ट्रैक कर सकते हो। बट एक इसमें बात होती है कि आपका स्टडी मटेरियल आपके घर पे आने में एटलीस्ट वन मंथ, एटलीस्ट वन मंथ या फिर, अ, फिफ्टीन टू वन मंथ का टाइम पीरियड जाता है आपको स्टडी मटेरियल रिसीव होने में। बट आप चाहे तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर लिख के या फिर मोबाइल नंबर, जिस, जिस जो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा या फिर जो रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा यहाँ पे पुट करना और गेट डिटेल वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका डेटा आ जाएगा कि आपका स्टडी मटेरियल कहाँ तक पहुँचा है। और एक सेकेंड थिंग, एक ओरल होता है। ओरल वाले स्टूडेंट अगर रजिस्ट्रेशन ओरल वे में किए हो तो आपको यहाँ पे ना डेटा पुटअप करने का सेक्शन आएगा, मतलब कि ना आप रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के अपना कुछ भी डेटा आपको नहीं मिलेगा, बिकॉज icmai ने क्लियरली मेंशन किया है e tracking of study material postal student on online book purchase. जो लोगों ने ऑनलाइन बुक परचेस किया होगा या फिर पोस्टल वे में रजिस्ट्रेशन किया होगा, तो एक क्यूरी निकल के आती है, सर मैं ओरल रजिस्ट्रेशन किया था तो मुझे क्या स्टडी मटेरियल नहीं मिलेगा? तो आप जब रजिस्ट्रेशन किए होगे ओरल का तो आपके पास एक रिसिप्ट होगा, उस रिसिप्ट में स्टूडेंट्स आपका चैप्टर दिखेगा, नियर बाय आपका जो चैप्टर होगा। सिंपली आपको आपके चैप्टर में जाना होगा और वहाँ से जो रिसिप्ट है रिसिप्ट दिखा के आप अपना स्टडी मटेरियल ले सकते हो। जा-, कितना टाइम पीरियड जाएगा सर स्टडी मटेरियल लेने में? सपोज कि आपने 10 तारीख को रजिस्ट्रेशन किया तो one week, at least one week का टाइम पीरियड लगेगा आपका स्टडी मटेरियल गेट आपको लेने में। आप जाइए, आप रिसिप्ट दिखाइए, आपको तुरंत जो भी होगा आपका स्टडी मटेरियल जून 2024 का दे दिया जाएगा। होपफुली अपडेट आपको समझा। इनकेस आपके माइंड में कोई भी डाउट आए, कमेंट सेक्शन आपके लिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना। अगर आप सभी यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और जो साइड में बेल आइकन वाला बटन से प्रेस कर देना। Thank you students.